गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. At the outset a request, ये साइंटिफिक चैनल है, ये साइंटिफिक डेलिब्रेशन है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें ताकि ये जानकारी ज्यादा से ज्यादा लोगों तक भेजी जा सके। आज मैं बात करूंगा monkeypox virus के symptoms के बारे में। आज की तारीख में monkeypox जो वायरस का इंफेक्शन है वो ऐसा स्केयर है कि जिसके बारे में आपको समझने की जरूरत है ताकि आप उसको वैज्ञानिक रूप से समझ पाएं और अफवाहों पर ध्यान ना दें। तो symptoms को जरा ध्यान से देखिए। नाउ जब symptoms की हम बात करते हैं तो monkeypox virus के symptoms टू पीरियड्स में आते हैं। Number one is the invasion period, second one is the skin rash period. तो ये दो फेजेस में आएगा, इन्वेजन पीरियड आएगा और स्किन रैश का पीरियड आएगा। नाउ अगर हम ध्यान से देखें कि इनका जो इंक्यूबेशन पीरियड है वो छह से तेरह दिन है। जो इंक्यूबेशन पीरियड है इसका मतलब है कि अगर आज आपकी बॉडी के अंदर वायरस पहुंचा तो ऐसा नहीं है कि कल से symptoms आएंगे। ये जो वायरस पहुंचेगा तो ये संख्या में तेजी से बढ़ेगा और जब एक ऑप्टिमम लेवल पर पहुंच जाएगा तब सिम्टम आना चालू होंगे। तो किसी भी कीटाणु का आपके बॉडी में पहुंचना और के सिम्टम को अपीयर होना, ये जो बीच का पीरियड होता है इसे कहते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। अगर हम monkeypox virus को देखें तो इसका जो इंक्यूबेशन पीरियड है वो छह से तेरह दिन है। जो इन्वेशन पीरियड है वो सिम्टम आने के शुरू के पांच दिन का है। तो सिम्टम शुरू हुए तो शुरू के जो पांच दिन का पीरियड है इसे कहते हैं इन्वेजन पीरियड। तो इंक्यूबेशन पीरियड हुआ, अब symptoms आना चालू हुए, तो विद इन फाइव डेज ऑफ जो पीरियड है वो इन्वेजन पीरियड है। जो इन्वेजन पीरियड है इसमें बुखार आने की संभावना है, ये ठंडी दे के आएगा, तेज फीवर आएगा, इसके साथ में सिर में दर्द ज्यादा होगा, इंटेंस हेडेक होगा। और जैसे फीवर आएगा नेक्स्ट डे और सो यहां पे जो ना गिल्टियां होती हैं, जो गांठें होती हैं जिसे लिम्फ नोड्स कहते हैं, उनमें सोलन स्वेलिंग आ जाएगी, इसे कहते हैं लिम्फेडेनोपैथी। इस फीवर के साथ बैक का पेन है बहुत सीवियर होगा और बहुत सीवियर मसल पेन होंगे, एक एक मांसपेशी में इतना दर्द होगा कि आपको चलने फिरने की ताकत खत्म हो जाएगी। तो सिर का दर्द आया, बुखार आया और लिम्फेडेनोपैथी आई। अगर ये तीन चीजें आई तो सतर्क हो जाने की जरूरत है कि कहीं monkey virus, monkeypox virus का इंफेक्शन तो नहीं है। नाउ जिस फीवर के करीब करीब तीन दिन के बाद अगर ये नहीं सबसाइड हुआ तो रैश अपीयर होने लगता है। रैश जो स्किन पे अपीयर होगा उसका बिल्कुल सीक्वेंस है। सबसे पहले फेस पे आएगा, उसके बाद हाथों पैरों में आएगा। तो सबसे पहले जो अफेक्ट होंगे वो फेस एंड हाथ पैर हैं। अगर हम ध्यान से देखें monkeypox के symptoms को तो फेस 95% पेशेंट्स में अफेक्ट हो जाता है। जो पाम्स एंड सोल्स हैं, हाथ और जो पैर हैं, वो 75% केसेस में अफेक्ट हो जाते हैं। जो मुंह के जो अंदर की मेम्ब्रेन है वो 70% केसेस में अफेक्ट हो जाती है। जो जेनाइटेलिया है वो 30% केसेस में अफेक्ट हो जाती है। इनफैक्ट ये इतना सीवियर इंफेक्शन है कि अप्रॉक्सीमेटली 20% पेशेंट्स में आंख की जो कॉर्निया है एंड कंजंक्टिवा दोनों पर इसका असर दिखाई दे सकता है। It's a serious disease. अगर हम रैश को ध्यान से देखें तो ये सीक्वेंशियली इवॉल्व करता है, इन द सेंस कि सबसे पहले मैक्यूल होंगे। मैक्यूल किसे कहते हैं? जो फ्लैट बेस जो है ऐसा दाने जैसे दिखाई देंगे। इसके बाद पेप्यूल्स हो जाते हैं, ये जो सरफेस होती है इससे थोड़े से रेज हो जाएंगे, ये फर्म होंगे कंसिस्टेंसी में और थोड़े से रेज हो जाएंगे। कुछ दिन के बाद आप देखेंगे इनमें कुछ पानी जैसा दिखाई देने लगा है, ये क्लियर फ्लूइड होगा, इसे कहते हैं वेसिकल। और इसके बाद पस्ट्यूल डेवलप हो जाते हैं, क्योंकि ये जो फ्लूइड होता है ये येलो कलर का हो जाता है। तो मैक्यूल आएगा, उसके बाद पेप्यूल आएगा, उसके बाद वेसिकल आएगा और ये पस्ट्यूल में कन्वर्ट हो जाएगा और इसके बाद इसमें ये सूखने लगेगा और जो क्रस्ट बनेगा वो फॉल ऑफ हो जाता है। नाउ जो रैश है वो इस पर वेरी करता है कि इंफेक्शन की सीवियरिटी कैसी है। जो रैश है कुछ आई मीन, इस तरह के दाने हो सकते हैं, ये कभी-कभी हजारों की संख्या में हो सकते हैं। तो depending upon the severity of the infection जो रैश है उसका एक्सटेंशन डिटरमाइन होगा। बहुत बार ऐसा हो जाता है कि रैश इतना ज्यादा होता है कि एक एक जो दाने हैं वो आपस में मिलके स्किन के बड़े एरिया को स्लफ कर सकते हैं। जो रैश, जैसा मैंने कहा कि सबसे पहले चेहरे पर ही दिखाई देता है, उसके बाद हाथ पैर पर दिखाई देता है, उसके बाद बॉडी पे फैलना चालू होता है। बिल्कुल शुरुआत में ये जो रैश है कभी-कभी चिकन पॉक्स से कंफ्यूज होता है, लेकिन जैसा मैंने कहा कि ये जो, अ, वायरस है ये वास्तव में स्मॉल पॉक्स फैमिली को बिलोंग करता है, ये चिकन पॉक्स से इसका दूर-दूर तक कोई संपर्क नहीं है। तो ये जो वायरस है ये वास्तव में उसी फैमिली से है जिसे स्मॉल पॉक्स आता है, जिसे हॉर्स पॉक्स आता है, काउ पॉक्स आता है, केमल पॉक्स आता है। इसका चिकन पॉक्स से कोई लेना देना नहीं है। इसका मतलब यह है कि इसके जो symptoms हैं वो फीवर से शुरू होंगे, हेडेक से शुरू होंगे, बॉडी एक से शुरू होंगे। इन जैसे ही symptoms आएंगे third day fourth day rash दिखाई देने लगेगा, जो सबसे पहले चेहरे पे आएगा, उसके बाद हाथों पैरों में आएगा, फिर पूरी बॉडी में आएगा। तो कोई भी फीवर आज की तारीख में जो बहुत इंटेंस है, जिसके चलते बॉडी एक बहुत ज्यादा है, उसके साथ में लिम्फ नोड्स आए और एक भी दाना अगर शरीर में दिखाई दे तो आपको सतर्क हो जाना चाहिए और आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। अगर monkeypox virus को symptoms को समझने में यह वीडियो आपको हेल्प करता है, जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.